मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शांती आज 5 दिसंबर 2023 के साकार मधूर महवा के है आज मिठे मिठे बाप दादा बोले मिठे बच्चे कल्यान कारी बाप अभी तुम्हारा ऐसा कल्यान कर देते हैं जो कभी रोना न पड़े रोना अ कल्यान वदेह अभिमान की निशानी है बाबा ने कहा मिठे बच्चे कल्यान कारी बाप अभी तुम्हारा ऐसा कल्यान कर देते हैं जो कभी रोना न पड़े रोना अ कल्यान वद देख अभिमान के निशानी है बाबा ने अच प्रश्न पूछा कि किस अटल भावी को जानते हुए तुम्हें सदा निश्चिंत रहना है और उत्तर में बाबा समझाते कि तुम जानते हुँ कि इस पुरानी दुनिया का विनाश अवश्य होना है भल पीज के लिए प्रयास करते रहते हैं लेकिन नर चाहत कुछ और कितना भी कोशिश करें ये भावी टल नहीं सकती नेच्रल केलमिटीज आधी भी होनी है तुम्हें नशा है कि हमने इश्वर ये गोद ली है जो साक्षात कार किये हैं वह सब प्रैक्टिकल में होना ही है इसलिए तुम सदा निश्चिंत रहते हो विश्व में मनुष्यों की बुधी में भक्ती मार्ग का ही गायन है क्योंकि अभी भक्ती मार्ग चल रहा है यहां फिर भक्ती का गायन नहीं है यहां तो बाप का गायन है बाप की महिमा करनी होती है जिस बाप से इतना उंच वर्सा मिलता है भक्ती में सुख नहीं है भक् को करते हैं ना मनुश्य मरते हैं तो कहते हैं स्वर्ग वासी हुआ तो खुश होना चाहिए ना जबकि स्वर्ग में जर्म लेते हो तो फिर रोने की तो दरकार ही नहीं वासर में यह सची बात तो है ही नहीं कि स्वर्ग वासी हुआ इसलिए रोते रहते हैं अब इन रोने वा दुख नहीं होगा तो जरूर हर्शित रहेंगे रोना तब आता है जब कोई न कोई अकल्यान होता है सत्युग में कभी अकल्यान नहीं होता इसलिए वहां कभी रोते नहीं अकल्यान की बात ही नहीं होती यहां कभी कमाई में घाटा पड़ता है कभी अन नहीं मिलता तो दु करते हैं कि आकर सभी का कल्यान करो अगर सर्व व्यापी है तो किसको गहते हैं कल्यान करो परंपिता परमात्मा को सर्व व्यापी मानना बड़ी से बड़ी भूल है बाप है सब का कल्यान कारी वह एक ही कल्यान कारी है तो जरूर सब का कल्यान करेंगे तुम बच्चे जानते ह परमपिता परमात्मा हमेशा ही कल्यान करते हैं अब वह परमपिता परमात्मा कब आए जो विश्व का कल्यान करें विश्व का कल्यान करने वाला और तो कोई है ही नहीं बाप को फिर सर्वव्यापी कह देते हैं कितनी भारी भूल है अभी बाप अपना परिचर देख के कहते हैं मन मना भव इसमें ही कल्यान है सत्युग त्रेता में कोई भी हालत में अकल्यान होता नहीं त्रेता में भी जबकि रावन राज्य है तो वहां शेर बकरी इकठे जल पीते हैं हम राम सिता के राज्य की इतनी स्तुति नहीं करेंगे क्योंकि दोकला कम हो जाने से कुछ ना कुछ सुख कम मिलता है हम तो पसंद करते हैं स्वर्ग, जो बाप सापन करते हैं उसमें पूरा वर्षा पाए तो बहुत अच्छा है उंच ते उंच बाप से वर्षा ले हम कल्यान करें हर एक को अपना कल्यान करना है श्रीमत पर बाप ने समझाया है एक है आसुरी संप्रदाई दूसरा है दैवी संप्रदाई अभी एक तरफ रावन राज्य है दूसरे तरफ मैं दैवी संप्रदाय स्थापन कर रहा हूँ ऐसे नहीं कि अभी दैवी संप्रदाय है आसुरी संप्रदाय को मैं दैवी संप्रदाय बना रहा हूँ कहेंगे दैवी संप्रदाय तो सत्युग में होता है पाप कहते हैं इस आसुरी संप्रदाय को दैवी संप्रदाय भविश्य के लिए बनाता हूँ अभी है ब्राह्मन संप्रदाय दैवी संप्रदाय बन रहा है गुरु नानक ने भी कहा है मनुष्य से देवता करत लागेनवार पर अंतु कौन से मनुष्य हैं जिनको देवता बनाएंगे वह ड्रामा के आधी मद्य अंत को तो जानते ही नहीं सुरिष्टी के आधी में जो लक्षमी नरायन सुरिष्टाचारी हैं वह भी आधी मद्य अंत को नहीं जानते थरिकाल दर्शी नहीं है आगे जन्म में तरिकाल दर्शी थे स्वदर्शन चक्रधारी थे तब यह राज़ पत पाया है उन्होंने फ़र स्वदर्शन चक्रधार दे दिया बाब नामी ग्रामी है बाप ने समझाया है कि जहाँ जहाँ भक्त हैं उन्हों को जाकर समझाओ अख़बार में पड़ा था मनुष्य कहते हैं कि हमाले की इतनी मल्टी मिलियन एज है अब हमाले की कोई आयू तो होती है क्या यह तो सदैव है ही हमाले कभी गुम होता है क्या यह भारत भी अनादी है कब रचा गया इसकी एज नहीं निकाल सकते वैसे हमाले के लिए भी नहीं कह सकते कि यह कब से है इस हमाले पहाड की आयू गिनी नहीं जाती ऐसे थोड़ी कहेंगे कि अकाश की वह समुद्र की आयू इतनी है हिमाले की आयू कहते हैं तो सुमुद्र की भी बताएं कुछ भी जानते नहीं यहां तो तुमको बाप से बरसा पाना है यह है इश्वरिय फैमिली तुम जानते हो बाप का बनने से स्वर्ग के मालिक बनते है एक राजा जनक की बात नहीं जीवन मुक्ती में अथ्वाराम राज्य में तो बहुत होंगे न सबको जीवन मुक्ती मिली होगी तुम सकिन में मुक्ती जीवन मुक्ती पाने के पुरुशार्थी हो बच्चा बने हो ममा बाबा कहते हो जीवन मुक्ती तो मिलेगी न समझ सकते हैं प्रजा तो धेर की धेर बनती जाती है दिन प्रति दिन प्रभाव तो निकलना है न यहां धरम की सापना करना बड़ी महनत है वहां तो उपर से आकर सापना करते हैं उनके पिछाडी उपर से आते जाते हैं यहां तो एक एक को राज्य भागे पाने का लायक बनाना पड़ता है, लायक बनाना बाप का काम है, जो मुक्ती जीवन मुक्ती के लायक थे, सबको माया ने नालायक बना दिया है, पांच तत्व भी नालायक बने हैं, फिर लायक बनाने वाला बाप है, तुम्हारा अभी सेक कोई अश्चरवत भागंती हो जाते हैं, फारकती दे देते हैं, प्रक्टिकल देखते रहते हैं, यह भी समझते हैं कि विनाश सामने खड़ा है, ड्रामा अनुसार सबको एक्ट में आना है, नर चाहत कुछ और और होता कुछ और, वह चाते हैं पीस हो परन्तु भावी को तुमने साक्षातकार किया है, वह भल कितना भी माथा मारे कि विनाश ना हो, परन्तु यह भावी तल नहीं सकती, अर्थक्वेक नेच्रल केलेमिटीज होंगी, वह क्या कर सकते, कहेंगे यह तो गौड का काम है, तुम्हारे में भी बहुत थोड़े हैं, जिनको इतना नश चड़ता है और याद में रहते हैं, सब तो परिपूर्ण नहीं बने हैं, तुम चानते हो, यह भावी तलने की नहीं है, अन नहीं है, मुनुष्यों के रहने के लिए जगा नहीं है, तीन पैर प्रथवी के नहीं मिलते, तुम्हारा यह है इश्वर्य परिवार, मात, पित भी कहते हैं कि मैं बच्चों के ही समुख आकर मत देता हूँ, बच्चे ही समझेंगे, नहीं समझते हैं तो छोड़ो, लड़ने की कोई बात ही नहीं, हम परिशे देते हैं बाप का, बाप कहते हैं मुझे याद करो, तो विकर्म विनाश होंगे, और स्वदर्शन चक्र को याद करो, तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे, मन मना भव मद्यजी भव का अर्थ भी यह है, बाप का परिशे दो, जिससे क्रेचर और क्रेशन का रास्त समझ जाएं, मुख्य यह एक ही बात है, गीता में मुख्य यह एक ही भूल है, बाप कहते हैं मुझे कल्यान कारी को ही आकर कल्यान करना है, बाकी शास्त्रों से कल्यान हो नहीं सकता, पहले तो सिद्ध करना है कि भगवान एक है, उनको तुम याद करते हो पर तुम जानते नहीं हो, बाप को याद करना है तो परिशे भी चाहिए न, बै कहा रहते हैं, आते हैं के नहीं, तो बाप वर्सा तो यहां के लिए यह देंगे, वहां के लिए देंगे, तो बाबा वर्सा यहां के लिए देंगे, बाप तो समुख चाहिए, शिवरातरी भी मनाते हो, शिव तो सुप्रीम फादर है, साब आत्माओं का, वह रचता है, नई नौलेज देते हैं, सृष्टी चक्र के आधी मद्य को वह जानते हैं, वह है उंचे से उंचा टीचर, जो मनुष्य को देवता बनाते हैं, राजयोग सिखलाते हैं, मनुष्य कभी राजयोग सिखला न सके, हमको भी उसने सिखलाया, तब हम सिखलाते हैं, गीता में भी शुरुवात में और अंत में मन मना भव और मत्यजी ज्जाड और ड्रामा का नॉलेज भी बुद्धी में रहता है डिटेल में समझाना पड़ता है रिजल्ट में फिरभी एक बात आती है बाप और वर्शे को याद करना है यहां तो एक ही बात है हम विश्व के मालिक बनेंगे विश्व का कल्यानकारी ही विश्व का मालिक बनाते हैं स्वर्ग का मालिक बनाएंगे नर्ग का थोड़ी मालिक बनाएंगे दुनिया ये नहीं जानती कि नर्ग का रजयता रावन है और स्वर्ग का रजयता बाप है अब बाप कहते हैं मौत सामने खड़ा है सबकी वानप्रस्त अवस्था है मैं लेने आया हूँ मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे आत्मा मैली से शुद्ध हो जाएगी फिर तुमको स्वर्ग में भेज देंगे यह निश्चे बुध्धी से किसी को समझाना है तोते मुआफिक नहीं निश्चे बुध्धी को फिर रोने की वद देह अभिमान में आने की बात ही नहीं रहती देह अभिमान बहुत गंदा बना देता है अब तुम देही अभिमानी बनो शरीर निर्वा अर्थ करम करो वह तो कर्म सन्यासी बन जाते हैं यहां तो तुनको गरस्त वेवार में रहना है बच्चों को संभालना है बाप को और चक्र को जानना तो बहुत सहज है बाप को कितने बच्चे हैं फिर उनमें कोई सबूत हैं कोई कपूत हैं नाम बदनाम करते हैं काला मू कर देते हैं बाप कहते हैं काला मू नहीं करो बच्चा बन और फिर काला मू करते हो कुल कलंकित बनते हो इस कामचिता से तुम सामवरे बने हो कामचिता पर थोड़े जल मरना है हलका नशा भी नहीं होना चाहिए सन्यासी आदी अपने फॉलोर्स को ऐसे थोड़े कहेंगे वह रियलिटी में नहीं है बाप तो सबको सच्ची बाते समझाते है बाप कहते हैं मुझे याद करो तुमने गैरंटी की है बाबा आपकी मत पर चल हम स्वर्गवासी बनेंगे बाप कहते हैं बच्चे फिर विशे गटर में गिरने का ख्याल क्यों करते हो तुम बच्चियां जब ऐसी मुर्ली चलाओ तो कहेंगे ऐसा ग्यान तो हमने कभी नहीं सुना मंदिर के हेड्स को पकड़ना चाहिए चित्र ले जाना चाहिए यह त्रमूर्ती छाड दिल वाला के ही चित्र है उपर में दैवी जाड खड़ा है बाकी दैवी जाड जो पास्ट हो गया वह दिखाते है ऐसी सर्विस कोई करके दिखाए तब बाबा महिमा करें कि इसने तो कमाल की है जैसे बाबा रमेश की महिमा करते है प्रदशनी विहंग मार्ग की सर्विस का नमूना अच्छा निकाला है यहाँ भी प्रदशनी करेंगे चित्र तो बहुत अच्छे है अब देखो डैली में जो रिलिजिस कॉन्फरेंस होती है वह भी कहते हैं वन्नेस हो उसका तो अर्थी नहीं बाब एक है बाकी है भाई बहन बाब से वर्सा मिलने की बात है आपस में मिलक शीरखन कैसे होंगे यह बाती समझने की है पर दशनी में वरिद्धी के लिए म्युक्ती रचनी है जो सर्विस का सबूत नहीं दिखाते उनको तो लचा आनी चाहिए अगर दस नए आए और आठ दस मर गए तो इससे फाइदा क्या हुआ अच्छा मीठे मीठे सिकीलते बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉरिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा जी को दिलवा जान सिक्वा प्रेम से नमस्ते ओम शान्ती ये मुख्य सार है, पहला पॉइंट है, शरीर निर्वाह अर्थ काम करते देही अभिमानी रहने का अभ्यास करना है, किसी भी परिस्तिती में रोना वा देह अभिमान में नहीं आना है, और सेकिन पॉइंट है, श्रीमत पर अपना और दूसरों का कल्यान करना है, सपूत बन बाब का नाम बाला करना है, तो बाबा ने आज वर्दान दिया, व्यर्थ संकल्पों को समर्थ में परिवर्दित कर सहज योगी बनने वाली समर्थ आत्मा भावव। बाब ने व्यर्थ संकल्पों को समर्थ संकल्प करो कि याद तो मेरा स्वध धर्म है, मैं ही कल्प कल्प का सहज योगी हूँ, मैं योगी नहीं बनूगा तो कौन बनेगा? कभी ऐसे नहीं सोचो कि मैं क्या करूँ मेरा तो शरीर ही नहीं चल सकता ये पुराना शरीर तो बेकार है नहीं वहवा के संकल्प करो कमाल गाओ इस अंतिम शरीर की तो समर्थी आ जाएगी तो स्लोगन है शुब भावनाओं की शक्ती दूसरे की व्यर्थ भावनाओं को भी परिवर्थन कर सकती है शुब भावनाओं की शक्ती दूसरे की व्यर्थ भावनाओं को भी परिवर्थन कर सकती है ओम शान्ती और अब यह हैं एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे झाल झाल